टाइम मैनेज़िमेंट के लिए सबसे पहले आपको सोचना और समझना चाहिए कि आपको जादा टाइम क्यों चाहिए आपको अपनी जिन्दगी में फोकस रहने के लिए एक फ्लो बनाना ज़रूरी होगा या आपको डिस्टाक्ट होने से बचने में आपकी मदद करेगा हमें अपने डिस्टाक्शन को अपने कंट्रोल में रखना चाहिए मतलब ये है distraction से हमारा time बरबाद होता है क्योंकि हम ऐसी चीजों की तरफ attract हो जाते हैं जिससे बाहर निकलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्या आपने कभी ये note किया है कि हमारे कुछ दोस्त हमेशा busy रहते हैं हाला कि वो कुछ बड़ा नहीं कर रहे हैं लेकिन फिर भी busy जब पूछो तब busy और मुझे इस बात का हैसास हुआ जो लोग सबसे खाली हैं वही सबसे busy हैं I hope आप समझ रहे हैं फर्क सिर्फ इतना है कि वो वक्त तो लगा रहे हैं लेकिन शायद ऐसी चीजों पर जो life में बहुत जरुरी नहीं है या उन चीजों पर जो उनकी growth में help नहीं करेंगी आज हम इस बात का solution निकालने के लिए एक ऐसी book के बारे में बात करने वाले हैं जो आपको ये समझने में मदद करेंगी कि आखी time का सही से इस्तमाल कैसी किया जाए time management कैसे करें important चीजों को कैसे prioritize करें ताकि हम अपनी life में unlimited growth के साथ आगे बढ़ सकें आज हम make time how to focus on what matters everyday इस book के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसे जेक नाप और जॉन जराटसकी ने लिखा है इस book में authors ने हमें हमारे time को बहतर ढंक से control करने का तरीका बताया है हमारे पास उन सभी कामों को पूरा करने के लिए 24 घंटे बहुत होते हैं जिने हमें पूरा करने की जरुत है authors की बताएगे strategy के साथ आप हर दिन जादा inspired महसूस करेंगे किताब से आपको पता चलेगा अगर आप अपने time पर control लखना चाते हैं distraction से छुटकारा पाना चाते हैं अपने काम पर ज़्यादा ध्यान लगाना चाते हैं और अपनी जिन्दगी की quality में सुधार करना चाते हैं तो make time किताब आपका guidance कर सकती है इस किताब में कुछ important thoughts बताये गए हैं जिनसे आप अपने time को control करके उसका इस्तमाल सही जगाय कर सकेंगे distraction को हराने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप उनपे react करना कम करते या हो सके तो ध्यान देना ही बंद करते रुकना सीखें अपनी energy का सही से इस्तमाल करें हर party get together या जादा activities में जाने से अपने आप को रोके हर दिन एक highlight चुने और इसे priority के साथ अपनाए आप जिस तरह से technology का इस्तमाल करते हैं उसे इतना ना इस्तमाल करें कि वो technology आपकी जिन्दगी को control करने लगे ये किताब जादा काम करना मतलब multi rasking के बारे में नहीं है बलकि make time ये चुनने के लिए framed है कि आप किस पर सबसे जादा ध्यान देना चाते हैं इस book में 4 steps का एक framework दिया गया है जिससे follow करके हम अपने वक्त से वो हासिल कर सकते हैं जो हम चाते हैं पहला step सिर्व एक highlight चुनना है इसके बाद आपने जिस highlight को चुना है उस पर आपको पूरा ध्यान देना है तीसरा step उस energy के बारे में है जिसे आप दिन भर में जमा करेंगे और अपना time और ध्यान control में रखेंगे चौथा और आखरी step आपने पूरी दिन में क्या किया इस पर आपको सोचना है तो चले फिर इन चारो steps को एक एक करके detail में समझते हैं पहला element, highlight time management के लिए सबसे पहले आपको सोचना और समझना चाहिए कि आपको जादा time क्यों चाहिए हर दिन आपको एक activity चुननी चाहिए और उसे priority देनी चाहिए ये कुछ ऐसा हो सकता है जो आपको करने की जरत नहीं है लेकिन आप इसे पूरा होते वे देखना जरूर चाहिए आप अपने दिन में कौन से activity, पल या availability चाहते हैं उनको पहचाना ही highlight है highlight को तीन तरह से पहचाना जा सकता है सबसे जरूरी आज आपको सबसे जरूरी काम क्या करना चाहिए सटिस्वाक्शन दिन के खत मोने पर कौन सा option आपको ज़्यादा सटिस्वाइड करेगा जोई जब आप आज के बारे में सोचते हैं तो आपको उससे क्या खुशी मिलेगी नॉर्मली दिन के highlight को करने में एक घंटे से लेकर देर घंटे तक का time लगना चाहिए अब आपको अपनी highlight को चुनना शुरू करना होगा इसके लिए कुछ तरीके बताये गए है जोब की highlight को पहचानने और चुनने में मदद करेंगे उस activity को लिखना शुरू करें जोब करना चाहते हैं हर दिन एक अलग highlight का यूज करना ज़रूरी नहीं है आप इसे repeat भी कर सकते हैं आप उन चीजों की list बना सकते हैं जने आप जिंदगी में important मानते हैं आप सबसे important चीजों को चुन सकते हैं उन्हें लिख सकते हैं और अपनी highlight चुनने के लिए list का स्तमाल कर सकते हैं आप दिन के बीच में अपने time को सही तरीके से स्तमाल करने के लिए अपनी सभी बड़ी चीजों को एक ही highlight में एक साथ रख सकते हैं आप उन चीजों की एक list बना सकते हैं जिन चीजों को आप किसी भी दिन कर सकते हैं आप लगादार 5 दिनों तक वही highlight कर सकते हैं जिसे हर दिन के step में बाटा जा सकता है अब आपको अपनी highlight के लिए time निकालना सीखना होगा इसके लिए कुछ तरीके बताए हैं जिनकी मदद से आप अपनी highlight के लिए time निकाल सकेंगे highlight के लिए time निकालने के लिए calendar में एक event जोड़कर शुरू करें क्योंकि आप सिर्फ एक date देकर एक commitment बना रहे होगे अपने calendar में दी खाली जगह में कुछ भी mark ना करें ताकि उस खाली जगह के इस्तमाल आप अपनी highlight को डालने के लिए कर सकें अगर आपको लगता है कि आपके calendar में जगह नहीं है तो उसे खाली करके time निकालने की कोशिश करें एक्जामपल के लिए आप अपनी meetings या किसी काम को करने में लगने वाले वक्त को कम करके ऐसा कर सकते हैं अगर आपको सच में sufficient time नहीं मिल पाता है तो अपने आप से पूछें कि क्या cancel किया जा सकता है कम priority वाली activities के लिए committed ना हूँ जब आप कुछ नहीं करना चाते हैं तो ना कहना सीखें जब दस्ती हर काम को ना करें हर काम को करने के लिए plan बनाए वरना आपको लगातार ये तैग करना होगा कि आपका अगला step क्या है और आप उन चीजों के बारे में सोचते time अपने अध्यान खो सकते हैं कि क्या आपको ये काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए अगर आप दिन के बीच में time नहीं निकाल सकते हैं तो आप अपनी highlight को सुबह जल्दी भी कर सकते हैं लेकिन अगर आप अपने आपको एक देर से सोने वाले इंसान मानते हैं तो अपनी रात का कुछ time अपनी highlight के लिए दे आपको जानना होगा कि आपको कब रुखना है लोगों के उनके हर रोज के काम को खत्म करने से हफते में time को बढ़ाने में मुदद मिलती है highlight को बनाने से आप अपने सबी ज़रूरी और उन कामों को पूरा कर सकते हैं जॉब करना चाते हैं और जिन कामों को पूरा करके आपको खुशी मिलती है जब आप highlight बनाना शुरू कर देते हैं तो आपके काम time पर होने लगते हैं और आपको बाकी और कामों के लिए ज़्यादा time मिलेगा इसलिए आपको अपनी जिंदगी में time management के लिए पहले step highlight से शुरू करना होगा हमारी जिंदगी में बहुत से ऐसी चीज़े होती हैं जिससे हम distract हो जाते हैं हमें अपनी distraction को अपने control में रखना चाहिए मतलब ये है distraction से हमारा time बरबाद होता है क्योंकि हम ऐसी चीज़ों की तरफ attract हो जाते हैं जिससे बाहर निकलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है एक्जांपल के लिए social media कैसी चीज़ है जो हमारे entertainment के लिए हमारे पास होती है लेकिन हम इस तरह के distraction को खत्म कर सकते हैं और अपनी highlight को पूरा करने के लिए पूरा ध्यान दे सकते हैं अपनी जिन्दगी में focus होने के लिए आपको सबसे पहले अपने phone को control करना सीखना होगा अपने phone को control करके आप अपनी distraction से दूर हो सकेंगे और अपनी highlight को time पर पूरा कर सकेंगे यहाँ पर इसके कुछ तरीके हैं बिना किसी लगाव या pressure की mobile phone का इस्तमाल करें आप इसे 24 घंटे, एक सब्ता या एक मेने तक आजमा सकते हैं अगर आपको सच में कुछ application को इस्तमाल करने के जरूत है तो बस तभी उने इस्तमाल करें मतलब यह है कि आपको उन्हें application पर control हासिल करना है जिने आप सिर्फ बहुत जरूरी होने पर इस्तमाल करते हैं शोशल मीडिया से हर बार log out करें ताकि आपको हर बार login करने के लिए अपना email address और password डालना पड़े यह एक तरह का obstacle बन सकता है क्योंकि यह आपको सोशल मीडिया को लगातार इस्तमाल करने से रोगता है और यह आपके distraction को हराने का सबसे अच्छा तरीका है notification को आने से बंद करें ताकि आप भूल सकें कि आपके पास कोई app भी मौजूद है और इस तरह से अपना ध्यान भटकाने से बचें अपने फोन की होम स्क्रीन पर किसी भी तस्वीर को ना लगाएं क्योंकि हर बार जब आप फोन के इस्तमाल करते हैं तो एक खाली स्क्रीन आपको शान्ति का टाइम दे सकती है क्योंकि इससे आपका कोई ध्यान भंग नहीं होगा रिस्ट वाच पहने ये आपके फोन पर टाइम पता करने से आपको रोकेगा और ये आपको फोन के खिचाव से बचाता है अपनी कॉंसेंट्रेशन में सुधार करने के लिए आप अपने फोन को काम पर ले जा सकते हैं और उन्हें वहीं पर छोड़ सकते हैं या घर आने पर आप अपने फोन को अपने आप से दूर रख सकते हैं अगर आप अपने फोन को कंट्रोल कर सकेंगे तो आप शोश्यल मीडिया की तरफ अट्राक्ट नहीं होगे जिससे आपका बहुत सारा टाइम बचे का और आप उस टाइम का इस्तमाल सही जगह कर सकेंगे इसलिए आपको अपने हाइलाइट के लिए टाइम निकालने के लिए टाइम को बरबाद करने से बचना होगा जिससे आप अपने गाम पर फोकस कर पाएंगे अपने फोकस को बढ़ाने के लिए आप KUKU FM पर The Power of Focus और Deep Work की बुक्स अमरी को भी सुन सकते हैं जिससे आप अपने फोक्स को कई गुना बढ़ा सकते हैं आप भी KUKU FM को डाउनलोड करके बहुत से कोर्सिस, हजार आडियो बुक्स अमरी को भी सुन सकते हैं इसके लिए आपको एक जगे बैटने की ज़रुत नहीं है वाक करते हुए, ट्रावल करते वक्त, खाना खाते हुए भी आप इसे सुन सकते हैं अभी एन्वल मेंबर्शिप के साथ चल रहा है 50% डिसकाउंट मतलब 399 रुपे की जगा, सिर्फ 199 रुपे इसके लिए जल्दी से RBC 50 open code यूज़ करें क्योंकि ये सिर्फ पहले 200 users को ही मिल पाता है इसका लिंक भी डिस्टोशन में डाल दिया गया है इन्फिनिटी पूल से दूरी बनाएं इन्फिनिटी पूल, मतलब वो खिचाब या लगाव होता है जिसके कोई हद नहीं होती और आप लगातार, बार-बार उस काम के लिए अपना टाइम बरबाद कर सकते हैं इसलिए आपको इन्फिनिटी पूल से दूर ही रहना चाहिए इसके लिए कुछ चीज़ें आपकी मदद करेंगी अगर आप उन्हें आप्स का इस्तमाल करने से वस्ते हैं जो सुबह-सुबह आपको डिस्टैक करती हैं तो फोकस करना असान होगा आपको हर दिन न्यूस पढ़ने की जरुरत नहीं है अगर ये बहुत जरूरी है तो ये आपके पास खुदा आएंगी जब आप फोकस कर रहे हूं तो अगर हो सके तो इंटरनेट को बंद करते जिससे फाल्दू चीज़े दूर रहेंगी हम इसे बहुत से लोग अपने इमेल में काफी टाइम बरबाद कर देते हैं इसलिए इमेल को देखने के लिए कुछ ज़रूरी तरीके अपनाने चाहिए दिन के खत्मोने पर अपने इमेल का इस्तमाल करें और अपना इंबॉक्स देखने के लिए एक टाइम डिसाइड करें हफते में एक बार अपना इंबॉक्स खाली करें इमेल का जवाब देने में जल्दबाजी ना करें ये जान लें अगर ये बहुत ज़रूरी है तो इंसान आपसे दूसरे तरीके से भी कॉंटाक कर सकता है टीवी को occasional pleasure बनाए टीवी देखने से हमारा बहुत सारा time खराब होता है क्योंकि कोई भी शो आदे से एक घंटे का time लेता है और हम उसे आदे में छोड़ कर नहीं चाते जिससे वक्त की बरबादी होती है इसलिए टीवी को सिर्फ कभी कभी देखने से आपको उसकी लगत नहीं लगेगी और आप अपना सारा time बचा सकेंगे इसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान देना होगा टीवी पर न्यूज देखने की आदत ना डालें टीवी को कम से कम इस्तमाल करें आपको केबल टीवी, एच्बियो, नेट्विक्स को देखने से खुद को रोकना होगा या ऐसी चीजों का इस्तमाल ही बंद कर देना होगा क्योंकि इन स्ट्रीमिंग सेवाव में हमेशा कुछ न कुछ होता रहता है जो आपको डिस्टाक कर सकता है आपको अपनी जिन्दगी में फोकस रहने के लिए एक फ्लो बनाना ज़रूरी होगा या आपको डिस्टाक होने से बचने में आपकी मदद करेगा इसके लिए कुछ बाते हैं जो आपको ध्यान देनी होंगी लोगों को आपको डिस्टॉब करने से रोकने के लिए हीड़फॉन या बंद दर्वजों कह इस्तमाल करें पूरा ध्यान देते रहने के लिए एक time limit set करें, timer का इस्तमाल करें, ये तरीका आपको ये देखने की permission देता है, कि time बीत रहा है और आपको उस पर ध्यान देने के जरुत है, job कर रहे हैं, computer की बचए, कागस पर लिखने को ज़ादा ध्यान दे, क्योंकि computer में कई और काम भी हो जिसके लिए आपको कुछ तरीकों से काम करना होगा, job को focus बनाए रखेंगे, अपनी सांस को देखते हुए आप जो कर रहे थे, उस पर ध्यान देते रहें, जिससे आप अपना focus वापस पा सकते हैं, आप जो कर रहे हैं, उसके लिए खुद को committed करें, जब आप वो काम कर र अपने शरीर की देखभाल करने से आती है, exercise, खाना, नींद, शांती और face to face time से अपनी battery चार्ज करें, अगर आपका energy level जादा होगा, तो आप कसी काम को जादा अच्छे से और पूरे motivation के साथ कर सकेंगे, इसलिए आपको अपनी energy को, customize करने के तरीकों को ज़रूर अपनाना चाहिए, हमेशा motion में रहे, exercise करने से आपका शरीर active रहता है, और उसमें थकान कम होती है, आप fit रहते हैं, जिससे आप हर काम को पूरी energy के साथ जल्दी से पूरा कर सकते हैं, तो इसलिए पने शरीर को सही धंक से काम करते रहने देने के लिए, आपको रोज exercise करने चाहिए, हमेशा शरीर को चलाते रहें, और energy को हासिल करते रहें, हर रोज exercise करें, यह हर रोज walk पर जाना, या सीडिया चड़ने जैसे कुछ simple activities हो सकती हैं, जल्दी workout करें, example के लिए, आप 7 minute की training भी कर सकते हैं, असली खाना खाएं, आपका खाना और आपके खाने का तरीका ही, आपक काम करते रहें, fish, पौधे, red meat, या nuts का सेवन करें, क्योंकि यह energy देने में बहुत मदद करते हैं, सबसे पहले salad को अपनी plate में डालें, और वो भी जादा मातरा में, fast आपको focus रख सकता है, या आपके दिमाग में बदलाव करता है, जो आपको ऐसा करने की permission देता है, आपने कैफिन को optimize करें, अपने energy level को बनाये रखने के लिए, coffee का इस्तमाल कुछ साथधानियों के साथ ही करें, और बस energy को हासिल करें, दिन की पहली coffee को सुबह साड़े 9 बजे तक ही पियें, ऐसा इसली है, क्योंकि उस time से पहले, cortisol का level बहुत जादा होता है, तब कैफिन का कोई impact नहीं पड़ता, जब आप ठक जाएं, तो एक cup coffee पीएं, और 15 मिनट की जपकी लें, कैफिन को खोन में absorb होने में वक्त लगता है, और जब आप जागते हैं, तो आप आराम हैसूस करेंगे, energy को बनाये रखने के लिए, आप coffee को green tea से बदल सकते हैं, coffee पीने से अगले दिन की सबसे दूर रख कर, कुछ ऐसे कामों को करना होगा, जब को खुशी देंगे, और आप अच्छा महसूस कर सकेंगे, nature में जादा से जादा time बिताएं, क्योंकि इससे हमारी mental energy influence होती है, में radiation करें, एक break लें, और अपने headphone को घर पर छोड़ दें, इस तरह आपका दिमाग आर ना खाएं, कुछ time के लिए आपका दिमाग शांत रहेगा, तो वो अच्छा सोची का, meditation करके या nature के साथ time बिता कर, बाकि सबी चीजों से दूर रहकर, आप अपनी energy को बढ़ा सकते हैं, इसलिए इसे जरूर करें, एक cave में सो जाएं, सोना मतलब आराम करना, और वो time आपक किसी धकान के साथ ना उठे, आपको लगातार energy बनाये रखने के लिए, सोने के इन कुछ जरूरी बातों का ध्यान रखना होगा, सोने से पहले उन चीजों की तलाश करें, जो आपको सुकुन दे, social network, email या news website को इस्तमाल करने से बुचें, क्योंकि इससे दिमाग की speed तेज होती है, बहतर नींद के लिए अपने mobile phone और बाकी devices को अपने कमरे से दूर रखें, सोने से कुछ घंटे पहले अपने घर की रोशनी कम कर दें, energy को फिर से भरने के लिए दिन में 20 मिनट की जपकी लेना शुरू करें, हफते के आखिर में नींद के खोई हुए घंटों की भ प्यार रहें, चौथा element, reflection, हर दिन आपको इस बात की कीमत लगानी होगी, कि आपके इस highlight को करने में able थे, ये note करना बहुत ज़रूरी है, कि आपके एक तैकी हुई activity, साथ ही दिन में इस्तमाल की जाने वाले energy के level पर, आप कितना ध्यान लगाने में काम्याब रहे, और क्य आपने इस किताब में बताई कई, strategy का इस्तमाल किया, इसके लावा author ने एक सला दिये है, कि make time book के strategies को अपनाने का आपका experience कैसा था, क्या ये आपके लिए काम करती है, या नहीं, उसके बाद आपको प्लान करना होगा, कि अगले दिन कौन से strategy का इस्तमाल किया चाए, अगर और आपको जिन्दगी भर इसको करते रहने की जुरुद नहीं है, इसलिए कोशिश करते रहें, और अपने result को हासिल करें, चौतिय और आखरी step में आपको देखना है, कि ये किताब आपके कितने काम आई, तो पहले किताब में बताएगे strategies का इस्तमाल करें, और make time book की से अपना time management करने की कोशिश करें, पूरी energy के साथ काम को करें, और अपने result तक पहुचें, और हर उस तरीके को लिखें, जो किताब में बताएगे थे, और उन्होंने आपके मदद की, आपको उसके बाद ही सोचना है, कि अगले दिन आप क्या करने वाले हैं, इसलिए सबसे पहले शुरुआत करें, और make time में बताएगे thoughts और strategies को follow करें, तो दोस्तो, make time book आपको हर रोस के time management के बारे में बताती है, किताब से आपको पता चल गया होगा, कि कैसे आप highlight बना कर, अपने सभी कामों को खत्म कर सकते हैं, और खुछ रह सकते हैं, आपको अपनी highlight पर ध्या जिन्दगी में चाते हैं, जो लोग अपनी जिन्दगी में सारे काम time से खत्म करना चाते हैं, उन्हें ये किताब बहुत मदद करेगी, और आपको focused होकर काम करना सिखाएगी, मुझे उमीद है कि आपने इस किताब से अपना हर वक्त manage करने के बारे में जाना होगा, और author की बदाएगे strategies को अपनी जिन्दगी में apply करके, आप अपना काम time पर और पूरे focus होकर कर सकेंगे, थैंक ये दोस्तो, I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, आप इस book को order करके और भी detail में पढ़ सकते हैं, इसके साथ साथ आप कूको FM को डाउनलोड करके, discount के लिए rbc50 इक उपन को यूज कर सकते हैं, लिंक description में धिया गया है, अगर आप हमारी summaries को पढ़ना भी चाहते हैं, तो आप हमारी website readerbooksclub.com पर विजिट कर सकते हैं, अब आप हमारी सभी book summaries को इंडिया के सभी major audio platform पर भी सुन सकते हैं, जैसे के Spotify, Amazon Music, Apple Music, Google Podcast, Jio Saval, Ghana.com और भी बहुत स सारी जगा, यानि कि अब हम हर जगा हैं, बुक summaries पढ़ने के लिए website पर, सुनने के लिए podcast platform पर, और वीडियो देखने के लिए हमारी YouTube चैनल पर, सभी का link description में दिया गया है, इसके साथ इस चैनल को subscribe तो कर ही देना, and hit the bell icon, ताकि सबसे पहले आप हमारी सारी नई वीडिय उसको देख सके, जल्दी मिलते हैं और भी बहतरीन वीडियो के साथ, thank you so much.